प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं आप सभी को सलाम कहता हूँ, परमेश्वर पिता का धन्यवाद देता हूँ आज के इस दिन के लिए जो उसने हमारे जीवनों में दिया है और इस जो यूथ कॉन्फ्रेंस हो रही है इसके लिए परमेश्वर पिता का धन्यवाद देता हूँ। परमेश्वर पिता का धन्यवाद देने के बाद डॉक्टर मैथ्यू के थॉमस सर का, जो Pentecostal church of God ITARSI के सीनियर पासवान हैं और भूतपूर्व विश्व पेंतिकॉस्टल कलीसिया के सेक्रेटरी रहे हैं, जो पूरे विश्व की पेंतिकॉस्टल कलीसिया है, उनके सचिव भी रह चुके हैं। उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, उनके परिवार का, पूरे चर्च के तमाम अन्य सहायक पासवानों का, चर्च की कमेटी का, कि उन्होंने ये अवसर मुझे दिया है कि परमेश्वर के वचन को आपके बीच में मैं रख सकूं, जो जवानों की इस सभा है। और सीधे मैं टेक्स्ट पर आना चाहता हूं, जो परमेश्वर पिता आज हमसे क्या बातें करना चाहता है, क्योंकि जो जवान हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कलीसिया के खंबे हैं। Today's youth are the pillars of tomorrow's church. क्योंकि जवान यदि सही रास्ते पे चलेंगे, हिंदुस्तान पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा जवानों की आबादी वाला देश है। इसलिए अत्यंत आवश्यक है कि हमारे कलीसिया के जवान परमेश्वर के उस बताए हुए मार्गों पर चलें जो इन अंत के समय में संसार के हर घटनाक्रम हमसे कुछ कह रहे हैं। ये लड़ाइयाँ, ये महामारियाँ, ये बीमारियाँ, ये भूकंप, ये अकाल, ये टिड्डियाँ, ये युद्ध, जाति पर जाति, देश पर देश चढ़ाई कर रहा है। इजराइल का जो अभी अटैक हमने देखा है, ईरान के ऊपर जो हुआ है, और ये सारे बिब्लिकल जो घटनाक्रम चल रहे हैं, ये चीख चीख कर कह रहे हैं कि प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्द आ रहा है। और जब यीशु मसीह आ रहा है तो क्या मेरे और आपके संग परमेश्वर है कि नहीं? क्या मेरे संग, हम जवानों के संग परमेश्वर है कि नहीं? आज इस बारे में मैं चर्चा करना चाहूंगा और मैं निवेदन करना चाहूंगा कि पवित्र शास्त्र क्या कहता है। उत्पत्ति की किताब 28वां अध्याय उसकी 10वीं आयत से हम पढ़ना प्रारंभ करेंगे।
बेर्शेबा से निकलकर हारान की ओर चला और उसने किसी स्थान में पहुंचकर रात वहीं बिताने का विचार किया, क्योंकि सूर्य अस्त हो गया था।
हाँ, बाइबल कह रही है कि ये अपने परिवार से निकला है, या यूं कहें कि ये घर से भागा हुआ है। इसके माता है, पिता है, भाई है, भरा पूरा एक परिवार है, संपन्न है, धनाढ्य है, और पूरी भरी जवानी में अपने घर से जब ये भाग रहा है तो एक जगह जाके, एक जंगल में जाके वहां पर रुकता है और निर्णय लेता है कि वहां पर विश्राम करे। और फिर बाइबल बता रही है कि सूर्य अस्त हो गया है।
सब कुछ ऐसा लग रहा है कि समाप्त हो गया है। ऐसा लग रहा है कि अब ये अकेलेपन के दौर से गुजर रहा है। न इसके पीछे आगे पीछे न माँ बाप है, न परिवार का कोई सदस्य है, कोई भी जन अब इसके संग नहीं है और सूर्य अस्त हो रहा है। शायद बहुत से जवानों के जीवन में भी ऐसी परिस्थितियाँ हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि अब उनकी जिंदगी का सब कुछ समाप्त हो गया है, उनके जीवन का सूर्य अस्त हो गया है। शायद पढ़ाई में वो असफल हो गए हैं, शायद स्कूल और कॉलेज की बातों में असफल हो गए हैं, चाहे जिंदगी के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में असफल हो गए हैं, शायद परिवार से दूर हैं, परिवार से निकल गए हैं और उनकी जिंदगी में भी सूर्य अस्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। उनको कोई मंजिल दिखाई नहीं दे रही है। उनको ऐसा लग रहा है कि अब हम क्या करें और क्या ना करें। और याकूब भी इसी जीवन से गुजर रहा है और ये भाग रहा है और अंत में एक जंगल में जाके विश्राम करने का निर्णय लेता है। और फिर वहां क्या होता है, बाइबल क्या कहती है, हम आगे देखेंगे।
उसने उस स्थान के पत्थरों में से एक पत्थर ले अपना तकिया बनाकर रखा।
हाँ, और याकूब ने न तकिया सोने का है, न वहां पर उसके पास कोई गद्दा है सोने का, उसने एक पत्थर का तकिया बना लिया है कि रात को मैं यहां पर विश्राम करूंगा। और वहां पर वो विश्राम करने की कोशिश ही करता है तो बाइबल बता रही है कि क्या घटनाक्रम वहां पर घट रहे हैं। देखें आगे बाइबल क्या कहती है।
उसने स्वप्न में क्या देखा कि एक सीढ़ी पृथ्वी पर खड़ी है और उसका सिरा स्वर्ग तक पहुँचा है और परमेश्वर के दूत उस पर से चढ़ते उतरते हैं।
जी हाँ, अब याकूब बड़ा दुखी है, बड़ा अकेला है, कोई भी नहीं है, कोई समझाने वाला नहीं है, जिंदगी में भाग रहा है, अकेला है, जंगल के अंदर है। और वहां पर क्या देख रहा है, जब पत्थर का सिराना रख के सोता है तो एक सीढ़ियां देख रहा है और सीढ़ियों में स्वर्गदूत उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं और वहां पर उसका एनकाउंटर परमेश्वर से हो जाता है। मेरे प्रिय विश्वासी जवानों, आज जिंदगी के अंदर आप भाग रहे हैं, आप परेशान हैं, आप टूट गए हैं, आप निराश हैं, आपको ऐसा लग रहा है सब कुछ समाप्त हो गया है, अब हमारे पास कोई आशा नहीं है, कोई दोस्त नहीं है, कोई बातें करने वाला नहीं है, कोई भी नहीं है। पर ऐसे समय में याकूब का एनकाउंटर परमेश्वर से होता है। यह अत्यंत आवश्यक है मेरे और आपके जीवन में कि हमारी मुलाकात परमेश्वर से हो जाए। लोग कहते हैं परमेश्वर ने इतना प्यारा क्यों कहा याकूब को, परमेश्वर ने इतना अपने दिल का दुलारा क्यों कहा, परमेश्वर ने इतने सारे इसके जीवन में घटनाक्रम घटे हैं, इसने बहुत से यहां पर दगाबाजी करी है, पर परमेश्वर का यह प्रिय क्यों है? जरा सुनेंगे क्यों ये कह रहा है। इसकी पंद्रहवीं आयत देखेंगे बाइबल क्या कह रही है।
और सुन, मैं तेरे संग रहूँगा।
हाँ, ये यहां पर परमेश्वर इससे कह रहा है मैं तेरे संग रहूंगा। शायद आप अकेले हैं, शायद आप टूट गए हैं, शायद आप निराश हैं, परंतु ऐसी परिस्थिति में आपसे गलतियां भी हो गई हैं याकूब के समान। परंतु बाइबल का जो परमेश्वर है वो मेरे और आपसे कहना चाहता है, सुनो जवानों, मैं तुम्हारे संग रहूँगा, मैं तेरे संग रहूँगा। दुनिया के लोग तुम्हारे संग ना रहे, तुम्हारे दोस्त तुम्हारे संग ना रहे, तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे संग ना रहे, शायद कलीसिया के लोग भी आगे पीछे हो जाएँ, शायद हमारे अपने जिस पे हमने भरोसा किया है वो हमारे संग ना रहे, परंतु परमेश्वर हमारे संग यदि रहेगा तो मेरे और आपके जीवन में आशीषें आएँगी। परमेश्वर यदि हमारे संग रहेगा तो निश्चित सारी बाधाएँ हम पार कर लेंगे। परमेश्वर यदि हमारे साथ साथ चलेगा तो फिर कितनी भी कठिनाइयाँ आ जाएँ, कितनी भी विपत्तियाँ आ जाएँ, कितनी भी परेशानियाँ आ जाएँ, हम हर बाधाओं को पार करेंगे। और अब बीसवीं आयत देखिए कि याकूब परमेश्वर से जो बातें कर रहा है उस एनकाउंटर में, वो क्या बातें कर रहा है। इसकी बीसवीं आयत उत्पत्ति अट्ठाईस।
याकूब ने यह मन्नत मानी कि यदि परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करे,
जरा समझिए, याकूब यहाँ पर एक प्रार्थना कर रहा है, प्रेयर ऑफ जेकब, ये याकूब की यहाँ पर प्रार्थना है और एक मन्नत मांग रहा है और वो कह रहा है यदि मेरी यात्रा में परमेश्वर मेरे संग रहे। वो यहाँ पर कह रहा है मेरे प्रिय जवानों, आज शायद आप जिंदगी में असफल इसलिए हैं कि आपके दोस्त आपके संग हैं, आपके रिश्तेदार आपके संग हैं, आपकी मित्रमंडली आपके संग है, आपके सलाहकार आपके संग है, परंतु शायद परमेश्वर आपके संग नहीं है। और जब परमेश्वर हमारे संग रहेगा, यकीन मानिए हम सफल हो जाएँगे। यकीन मानिए हम जीवन में जो हमने स्वप्न देखे हैं वो हम सफल हो जाएँगे। याकूब ने भी यहां पर स्वप्न देखा है और जो स्वप्न इसने देखा है कि परमेश्वर इससे बातें करना चाह रहा है। परमेश्वर कह रहा है मैं अब्राहम का परमेश्वर हूं, मैं तेरे दादा अब्राहम का परमेश्वर हूं। परमेश्वर कह रहा है मैं इसहाक तेरे पिता का परमेश्वर हूं। और सुन याकूब, बात यहीं पर समाप्त नहीं हो रही है, अब मैं तेरा भी परमेश्वर बनने जा रहा हूं। ये कितनी अद्भुत बात है। परमेश्वर से कह रहा है यदि तू मेरे संग रहेगा। और आगे देखें बाइबल क्या कहती है,
परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करे।
हाँ, प्रेयर ऑफ प्रोविजन के बाद प्रेयर ऑफ प्रोटेक्शन की बात कर रहा है ये। ही प्रे अ प्रेयर, उसने एक प्रार्थना करी, यदि तू मेरे संग रहेगा, if you will be with me. कितनी अद्भुत बात है, हमारे संग कोई रहे या ना रहे, परंतु यदि परमेश्वर हमारे संग रहेगा, हमारा खुदा यदि हमारे संग रहेगा, यकीन मानिए मेरे प्रियो, जो भी हमारे स्वप्न है, जो भी हमारा दर्शन है, जो भी हमारी इच्छाएँ हैं, वो निश्चित परमेश्वर पूरा करेगा। और फिर वो कह रहा है कि यदि तू मेरी रक्षा करेगा। He was praying for the prayer of protection. मैं इनके डिटेल में नहीं जा रहा हूं, मैं कुछ ग्लिम्स और झलक आपके सामने रख रहा हूं। उसने सुरक्षा की प्रार्थना करी। आज जवानों, आपको अपने सुरक्षा की प्रार्थना परमेश्वर से करना है और परमेश्वर जब आपके संग रहेगा तो वो आपकी रक्षा भी करेगा। और आगे चले,
और मुझे खाने के लिए रोटी और पहनने के लिए कपड़ा दे और मैं अपने पिता के घर में कुशल क्षेम से लौट आऊँ।
हाँ, ये यहाँ पे अब प्रेयर ऑफ प्रोविजन कर रहा है। वो बोल रहा है यदि तू मुझे खाने को रोटी देगा। मेरे प्रियो, परमेश्वर उसको से बातें कर रहा है, परमेश्वर से डील कर रहा है, परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा है और परमेश्वर इन सब बातों का आश्वासन दे रहा है। अब परमेश्वर इसके संग है। अब ये यहाँ कहीं भी जा रहा है, परमेश्वर इसके संग है। ये अपने घर से भागा हुआ है, अब ये मामा लाबान के घर की ओर चल रहा है और इस मामा लाबान के घर, बड़े ध्यान से सुनिए, अपने घर से जो भागा है और मामा लाबान के घर के बीच में कुछ घटना घटी है, इसलिए ये परमेश्वर का दुलारा है, इसलिए परमेश्वर का प्यारा है। इसने प्रार्थना करी है, परमेश्वर ने इसको दर्शन दिया है और परमेश्वर इसके संग है। मेरे जवानों, आज हमारे संग कोई रहे या ना रहे, परंतु यदि परमेश्वर हमारे संग रहेगा तो बाइबल कहती है तुम जो कुछ भी मेरे नाम से मांगोगे तुम्हारे लिए हो जाएगा। आज हमारे पास सब कुछ है, परंतु शायद हमने परमेश्वर को कहीं भूल गए हैं, शायद हमने परमेश्वर को छोड़ दिया है, हम अपनी मनमानी में लग गए हैं, हम अपनी दिनचर्या में व्यस्त हो गए हैं, मित्र मंडली में व्यस्त हो गए हैं, अपने टेलीविजन में व्यस्त हो गए हैं, अपने मोबाइल में व्यस्त हो गए हैं, परंतु शायद आज हमने परमेश्वर को भूल गए हैं। परंतु यहां परमेश्वर याकूब से कह रहा है मैं तेरे संग रहूंगा। ये कितनी अद्भुत बात है कि जब परमेश्वर मेरे और आपके संग रहेगा। यहां परमेश्वर कह रहा है मैं तेरी रक्षा करूंगा, मैं तुझे रोटी दूंगा, मैं तुझे घर वापस लेकर आऊंगा। If you will be bring me back, मैं तुझे वापस लेकर आऊंगा। ये परमेश्वर का वायदा है और परमेश्वर मनुष्य नहीं है कि वो हां बोल के फिर मुकर जाए। परमेश्वर की बात हाँ की हाँ में होती है मेरे प्रिय विश्वासियों, क्योंकि वो परमेश्वर है, आकाश और पृथ्वी का रचयिता है और जो उसने कहा है वो करके रहेगा। अब परमेश्वर इसके संग है। अब ये चलता है अपने मामा लाबान के यहाँ जाने के लिए, अपने मामू लाबान के यहाँ पर पहुंचता है। मामू इसको मजदूरी में रख लेता है और जो मजदूरी में रखता है, इसके पास जो काम दिया जाता है, मामा कहता है ठीक है तू मेरे यहाँ काम कर ले। ये सारे घटनाक्रम इसके जीवन में घट रहे हैं। इसको मजदूरी मिलती है। कुछ समय वर्षों के बाद इसके पास ढेर सारी बकरियां हो जाती हैं, भेड़ बकरियां हो जाती हैं, धन दौलत सोने चांदी का अपार मालिक बन जाता है। मेरे प्रिय विश्वासियों, ये इतना ज्यादा परमेश्वर इसको आशीष दे देता है। क्यों? क्योंकि इसने अट्ठाईसवें अध्याय में हमने पढ़ा, इसने एक प्रार्थना कर ली है, इसकी एक मुलाकात परमेश्वर से हो गई है, परमेश्वर से इसकी बातें हो गई हैं। ये अत्यंत आवश्यक है। यदि परमेश्वर मेरे और आपके संग रहेगा मेरे जवानों, तो हम अपने जीवन में सफल रहेंगे। यदि परमेश्वर हमारे संग रहेगा, हमारे निर्णय सफल रहेंगे। हमें कौन से स्कूल में जाना है, कौन से कॉलेज में जाना है, कहां पर नौकरी में जाना है, किस जगह हमें पढ़ने जाना है, कब? जब परमेश्वर हमारे साथ रहेगा। हमारी जिंदगी के हर निर्णय में यदि परमेश्वर हमारे संग चलेगा तो हम निर्णय कभी गलत नहीं लेंगे, हमारे निर्णय बिल्कुल सही होंगे मेरे प्रिय विश्वासियों। इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, ये याकूब ने जो प्रार्थना करी, यदि तू मेरे संग रहेगा, परमेश्वर जब मेरे और आपके संग रहेगा तो निश्चित परमेश्वर मेरे और आपको आशीष देगा। आज अत्यंत आवश्यक है इस आधुनिक दुनिया में, इस अंत के समय में मेरे और आपके संग परमेश्वर रहे मेरे जवानों। यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है। धन दौलत अपार कमाने के बाद, अपार सोने चांदी संपत्ति कमाने के बाद, ढेरों जानवर, ऊंट, गाय, बैल, भेड़, बकरी का मालिक होने के बाद ये लौटता है मेरे प्रियो, ये वहां से लौट रहा है। और लौटने के बाद इसका मामा लाबान इसके सामने आ जाता है, परंतु कहता सुन मेरे में इतनी ताकत तो है कि मैं तुझे अभी रोक लूं, परंतु क्या करूं, रात को तेरा परमेश्वर मेरे बीच में आ गया है। क्यों? क्योंकि परमेश्वर याकूब के संग है। जब परमेश्वर याकूब के संग है मेरे प्रिय विश्वासियों, तो मामा लाबान भी फिर आ जाए, फिर एसाव भी आ जाए, परमेश्वर ढाल बन के खड़ी हो जाएगा। जब परमेश्वर मेरे और आपके संग रहेगा तो फिर मेरे और आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। फिर हमारे हर निर्णय जो है वो परमेश्वर की दया में आगे बढ़ते जाएंगे। बहुत सारे लोग हैं, मुझे एक घटना याद आती है, एक ऐसा व्यक्ति है जो बाइबल का पुराना हीरो है, जो बहुत से विश्वविख्यात हीरो है, जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में होती है और पवित्र शास्त्र में भी इसका जिक्र है। मेहरबानी से हम देखेंगे निर्गमन की किताब उसका तैंतीसवां अध्याय उसकी पंद्रहवीं आयत से हम पढ़ना प्रारंभ करेंगे। इसके पढ़ने के पहले मैं मूसा के बारे में कुछ आपको बताना चाहता हूं। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, ये साधारण व्यक्ति नहीं है, ये कई वर्षों इसने महल के अंदर बिताए हैं। इसका खान पान जो है, इसका उठना बैठना खाना पीना जो है एक राजकीय ठाट बाट के अंदर हुआ है। इसके वस्त्र जो है राजकीय ठाट बाट के हैं। इसका सोना जो है राजा के महल में रहा है, क्योंकि फिरौन की बेटी का बेटा है ये। इसने सारी उत्तम शिक्षाओं को प्राप्त किया है। सब कुछ प्राप्त करने के बाद, सब बातों में निपुण होने के बाद, बात यहीं पे समाप्त नहीं हो जाती। मिस्र की सारी विद्याएं इसने अपने जीवन में सीखी हुई हैं। इन सब घटनाओं के बाद ये छह लाख इजरायलियों को लेकर मिस्र से निकल रहा है। ये सारी घटना इसके जीवन में एक के बाद एक घट रही है। वहां पर मिस्र से जब ये निकल रहा है मेरे प्रिय विश्वासियों, वहां पर एक जगह परमेश्वर इससे कहता है, सुन, तेरे आगे मेरा स्वर्गदूत चला करेगा। वो कहता ना, परमेश्वर की इससे बातें हो रही हैं। आगे देखिए बाइबल क्या कह रही है, निर्गमन तैंतीस उसकी पंद्रहवीं आयत।
उसने उससे कहा, यदि तू आप न चले तो हमें यहाँ से आगे न ले जा।
हाँ, वो कहता मुझे स्वर्गदूत नहीं, यदि तू मेरे संग आप ना चलेगा तो मैं आगे नहीं जाऊंगा। मेरे प्रिय विश्वासी जवानों, आज मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, आपकी जिंदगी का हर निर्णय जो होना चाहिए आपके संग संग परमेश्वर चले। आप स्कूल में जाएं, परमेश्वर आपके संग चले। आप कॉलेज में जाएं, परमेश्वर आपके संग चले। आप कॉलेज से बाहर कौन सा विषय लेके कौन सी पढ़ाई अच्छे से करना है, हायर स्टडी करना है, परमेश्वर आपके संग चले। कौन से शहर में जाना है, आप परमेश्वर से पूछें। यदि परमेश्वर आपके संग चलेगा। हमारी बहुत सी प्रार्थनाएं रहती हैं, हम प्रार्थना में बहुत कुछ परमेश्वर से मांगते हैं, बेटे बेटी को आशीष दे दे, पति पत्नी को दे दे, बच्चों को दे दे, हमारे बच्चे लंदन चले जाएं, हमारे बच्चे अमेरिका चले जाएं। परंतु क्या हम परमेश्वर से पूछ रहे हैं कि परमेश्वर हमारे संग है या नहीं है? यदि परमेश्वर हमारे संग नहीं है तो हम जीवन में असफल हो जाएंगे। मूसा परमेश्वर से बातें कर रहा है, इतना सब कुछ देखने के बाद, इतना परमेश्वर से एनकाउंटर होने के बाद, इतने परमेश्वर ने दस आश्चर्य कर्म कर दिए हैं, उसके बाद जंगलों में एक के बाद एक परमेश्वर आश्चर्य कर्म कर रहा है। इसके बावजूद मूसा परमेश्वर से कहता है, यदि तू मेरे संग नहीं चलेगा तो मैं नहीं जाऊँगा। जवानों, यदि आप ये निर्णय अपने जीवन में ले लें, यदि परमेश्वर आप हमारे संग नहीं चलेंगे, हम अपने जीवन का कोई कदम आगे नहीं बढ़ाएँगे। इतना बड़ा विद्वान है, इसको किसी चीज की कमी नहीं है। मैंने आपसे कहा, महल में रह के इसने सारी शिक्षाओं को अर्जित किया है, सारी शिक्षाएँ सीखी हैं, सब बातों में निपुण है, बहुत विद्वान है। और फिर उसके बाद इसके पास और दूसरा अनुभव है, जंगल के अंदर का इसके पास अनुभव है। इन सब बातों के बाद ये बोल रहा है, मेरा पद, मेरा नाम, मेरी शिक्षाएँ मैं किनारे रखता हूं, मुझे ये सब नहीं चाहिए, परंतु मुझे चाहिए तो परमेश्वर तू मेरे संग चले। जवानों, मैं आज आपसे निवेदन करना चाहता हूं, आप अच्छे घरों से आते हो चाहे कमजोर घरों से आते हो, ये बात मायने नहीं रखती। आपके पास कुछ है या कुछ नहीं है, ये बात मायने नहीं रखती, परंतु जो बात है वो ये है, मूसा यहां मेरे और आपको सिखाना चाह रहा है, यदि परमेश्वर हमारे संग नहीं चलेगा तो हम आगे नहीं चलेंगे। मेरे और आपका निर्णय अपने जीवन में यह होना चाहिए, हमारी जिंदगी के हर मोड़ पर परमेश्वर हमारे संग चले। इसलिए बाइबल कहती है, तुम मुझे यदि खोजा करोगे तो मैं तुम्हें मिला करूंगा, यदि तुम मुझे त्याग दोगे तो मैं तुम्हें त्याग दूंगा। ये बहुत ही अत्यंत आवश्यक है। और इन सब बातों के बाद परमेश्वर इसको एक और एश्योरेंस दे रहा है, सिर्फ इतना ही नहीं कह रहा है। चौदहवीं आयत पढ़ें, निर्गमन तैंतीसवां अध्याय उसकी चौदहवीं आयत।
यहोवा ने कहा, मैं आप चलूँगा और तुझे विश्राम दूँगा।
परमेश्वर उससे कह रहा है, मैं आप तेरे संग चलूंगा और तुझे विश्राम दूंगा। मेरे प्रिय विश्वासियों, कितनी अच्छी बात है कि परमेश्वर जब आपको विश्राम दे, सारी जगह से आपको चैन मिल जाए। हम भाग रहे हैं अपने जीवनों में, क्यों? क्योंकि हमारे जीवन में परमेश्वर आज नहीं है। हम चर्च जा रहे हैं, बाइबल पढ़ रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, हम नामधारी मसीह बन गए हैं, एक ट्रेडिशनल रीति रिवाज वाले क्रिश्चियन बन गए हैं। हमारे दिमागों में यह है कि हम क्रिश्चियन हैं, हम दान दक्षिणा दे रहे हैं, हम दशवांश दे रहे हैं, हम बहुतों की सहायता कर रहे हैं, परंतु हमारे अंदर जो बात है शायद हमारे पास परमेश्वर नहीं है। यदि हमें विश्राम नहीं है तो समझिए परमेश्वर कह रहा है, मैं तेरे संग चलूंगा और मैं तुझे विश्राम दूंगा। मेरे प्रिय विश्वासियों, कितनी जरूरी बात है, कितनी अच्छी बात है यदि हम जिंदगी के किसी भी मोड़ पर हम चल रहे हैं। जवानों, यदि आप अपने जीवन में कुछ निर्णय करना चाहते हैं, मैं आज आपसे कहना चाहता हूं, यदि आप घर बनाना चाहते हैं, परमेश्वर आपके संग चले। यदि आप गाड़ी लेना चाहते हैं, आप कोई सी भी गाड़ी लें, अच्छी बात है, परंतु परमेश्वर आपके संग चले। आप अपने बच्चों को स्कूल में एडमिशन कराना चाहते हैं, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, परमेश्वर हमारे संग रहे। मेरे प्रिय विश्वासियों, यदि आप विवाह करना चाहते हैं जवान बच्चों, तो परमेश्वर आपके संग रहे। परमेश्वर आपके संग रहेगा तो वो आपको गाइडलाइन करेगा कि मुझे किससे विवाह करना है, किससे विवाह नहीं करना है। और परमेश्वर जब आपके संग रहेगा, अच्छे कॉलेज में दाखिला कराना है, आप कौन से कॉलेज में पहुंचेंगे। जब परमेश्वर आपके संग रहेगा मेरे प्रिय विश्वासियों, तब आप अपने जीवन में बेहतर निर्णय लेंगे। और परमेश्वर यहीं पर तक सीमित नहीं है, परमेश्वर कह रहा है कि मैं तुझे विश्राम दूंगा। कितनी जरूरी बात है मेरे और आपके जीवन के अंदर कि परमेश्वर मेरे और आपको विश्राम दे।
और एक और व्यक्ति की बात मुझे याद आती है, ये भी बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति है, बिल्कुल जवान है, इसका नाम भी पुराने अहदनामे के अंदर आता है। उत्पत्ति की किताब हम निकालेंगे, बाइबल उत्पत्ति की किताब उसका उनचालीसवां अध्याय। यहां पर बाइबल बड़ा स्पष्ट कह रही है कि यूसुफ अपने स्वामी के संग रहता था और परमेश्वर उसके संग रहता था। मेरे प्रिय विश्वासियों, कितनी अजीब सी बात है। ये एक ऐसा पात्र है कि हम कितनी भी चर्चा करें, लोगों ने इसके नाम पे बड़ी-बड़ी बुकें लिखी हुई हैं, इसके नाम पे पूरी दुनिया में लाखों और करोड़ों संदेश हैं। ये परमेश्वर के वचन की खूबी है। इस व्यक्ति को हम भुला नहीं सकते। इसके भाइयों ने इससे, मेरे कोई भाई है जो अपने भाई को बेच देगा, इसके भाइयों ने बेच दिया है क्योंकि इससे ईर्ष्या कर रहे हैं। कोई भाई है जो कि अपने भाइयों को गड्ढे में डाल देगा, इसको इस्माइलियों के हाथ में बेच दिया है। इस्माइलियों ने इसको उठा के वहां पे सीधे मिस्रियों के पास भेज दिया है और पोतीपर के घर में चला गया है। और पोतीपर जो है, बड़ा ध्यान से सुनिए, जल्लादों का प्रधान है। जल्लाद तो जल्लाद जो खाल खींच ले, जो रात दिन काम कराना जानते हैं। और मेरे प्रियो, ये जल्लादों का भी प्रधान है। जरा सोचिए, ऐसे व्यक्ति के हाथ में है, परंतु बाइबल कह रही है कि जब ये पोतीपर के घर में है, परमेश्वर इसके संग है। मेरे प्रिय जवानों, आप कितनी भी कठिन परिस्थितियों में हो, परंतु मैं आज आपसे कहना चाहता हूं, बहुत से लोग कहते हैं कि परमेश्वर उनके संग है जिनके पास गाड़ी है, जिनके पास बंगला है, जिनके पास पैसे हैं। ना, परमेश्वर ऐसे लोगों के संग है या नहीं है, बात यह मायने नहीं रखती है। मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये बर्तन मांजने वाला लड़का है, ये घर में झाड़ू लगाने वाला लड़का है, ये गरीब तबके में पहुंच गया है, इसकी स्थिति बहुत खराब है, मां बाप से दूर है, सब कुछ होने के बाद ये गुलाम बन गया है, एक दास का स्वरूप धारण करा है, परंतु परमेश्वर इसके साथ है। आप कोई सा भी काम कर रहे हो, काम बड़ा हो या छोटा नहीं होता है, जो बात है वो महत्वपूर्ण है। बहुत से लोग बड़े-बड़े काम करते हैं, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज इस वक्त संसार से चले गए, बहुत सारे धनाढ्य लोग इस संसार से चले गए। पिछले अभी माह में हमने सुना कि एक बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति था जिसने सुसाइड कर लिया, एक सेलिब्रिटी था, घर था, गाड़ी थी, इंजीनियर था, पैसा था, नाम था, पद था, गाड़ियां थी, बहुत उच्च शिक्षित था, परंतु परमेश्वर इसके संग नहीं था, इसलिए इसने आत्महत्या कर ली। मेरे प्रिय जवानों, ये घर से बाहर है, ये गुलाम है, ये बर्तन मांजने का काम कर रहा है, ये झाड़ू मांजने का काम कर रहा है, घर के सबसे कमजोर तबके के जो काम है ये कर रहा है। बहुत से लोग सोचते हैं कि हम छोटे मोटे काम कर रहे हैं, झाड़ू लगा रहे हैं, नाली साफ कर रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, हम स्वीपर का काम कर रहे हैं, हम छोटे मोटे काम कर रहे हैं, परमेश्वर हमारे संग नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है कि परमेश्वर सिर्फ बड़े लोगों के संग है, बिल्डिंगों वालों के संग है, गाड़ी वालों के संग है। परमेश्वर यूसुफ के भी संग था। और जब परमेश्वर यूसुफ के संग था तो जो काम ये करता था ये सफल हो जाता था। इसका जो आ, मालिक है पोतीपर, ये देखता है, इसके पास जाके कहता है, Yusuf, you are a good man, I have to think about you, तेरे बारे में मुझे कुछ सोचना होगा। तू जिस काम में हाथ लगा रहा है वो देख रहा है कि ये काम सफल हो रहा है। आप कहीं भी रहेंगे, बंधुआई में भी रहेंगे, परंतु यदि परमेश्वर आपके संग रहेगा, आपके सब काम सफल होंगे। जवानों, आज आप असफल हो गए हैं, आपके पास पैसा है, आपके पास गाड़ी है, आपके पास मोबाइल है, आप चर्च जा रहे हैं, परंतु असफल है। उसका कारण है क्योंकि परमेश्वर आपके संग नहीं है। आज मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, ये यूसुफ जैसा जो पात्र है, उसकी सफलता का जो रहस्य था, परमेश्वर इसके संग संग था। और सिर्फ बात यही नहीं हुई, इसके बाद ये घर के मालिक ने इसको प्रमोशन दे दिया है। यूसुफ, जब परमेश्वर तेरे संग है, आज से मेरे घर का मालिक तू है। ये जो चाबी है घर की, ये तेरे हाथ में आज से रहेगी। पूरा सब कुछ छोड़ के ये जो है मैं तेरे हाथ में छोड़ता हूं। और यूसुफ सब बातों को देख रहा है और यूसुफ सफल हो रहा है, जिस काम में हाथ डाल रहा सफल हो रहा है। और उसके बाद इसके जीवन में घटना घटती है, इस पे आरोप लगा दिया जाता है। फिर बहुत से लोग कह रहे होंगे, भैया उसके बाद तो वो जेल चला गया, उसके बाद तो जेल चला गया। मैं आपसे कहना चाहता हूं, उसके बाद जेल जाने के बाद जब वो जेल में गया तो वहां जल्लादों का प्रधान इसको देख रहा है। तेईसवीं आयत इसकी पढ़िए जरा, बाइबल क्या कह रही है, उनचालीस की तेईसवीं आयत।
यूसुफ के वश में जो कुछ था उसमें से बंदीगृह के दरोगा को कोई वस्तु देखनी न पड़ती थी, क्योंकि यहोवा यूसुफ के साथ था। जो कुछ वह करता था, यहोवा उसको उसमें
अब ये बंदी गृह में पहुँच गया है। एक झूठे आरोप इस पे लग गए हैं व्यभिचार के, शायद आप पे भी कई आरोप लग गए हैं। आपको जेल में डाल दिया गया है, आपने चोरी नहीं करी है, आपने व्यभिचार नहीं किया है, आपने हत्या नहीं करी है, परंतु किसी इलीगल बातों के अंदर आपको फंसा के आरोप लगा दिए गए हैं। दरोगा देख रहा है, परमेश्वर इसके संग है। उसने कहा, यूसुफ आज से नाम मेरा रहेगा कि दरोगा मैं हूं, काम पूरा तू संभालेगा, ये सारे कैदी तेरे संग रहेंगे, इनके ऊपर तू जो अधीनता करेगा। दरोगा के कार्य पूरा यूसुफ देख रहा है, बंदी गृह के अंदर भी जो देख रहा है वो सफल हो रहा है। वहां पे राजा के पिलाने आ रहे हैं और खिलाने वाले आते हैं, और पिलाने वाले को वो स्वप्न बताता है कि तू बचेगा और फिर महल में पहुंचेगा। वो भूल गया है, परंतु परमेश्वर नहीं भूला है। मैं आज आपसे कहना चाहता हूं, दुनिया भूल जाए, जिन पे आपने भरोसा किया है वो भूल जाएँ, जो आपके लोग हैं भूल जाएँ, आपके रिश्तेदार भूल जाएँ, आपके माता पिता भूल जाएँ, आपके भाई बहन भूल जाएँ, पति पत्नी भूल जाएँ, बच्चे भूल जाएँ, परंतु मैं आपको कहना चाहता हूं, परमेश्वर कहता है, देखो जगत के अंत तक मैं तुम्हारे साथ हूं, ना तुम्हें मैं कभी छोड़ूँगा, ना मैं तुम्हें कभी त्यागूँगा। परमेश्वर उसके संग है। और जब वो वहां पे जो भी काम कर रहा है, वहां पे घटना घट रही है, वो स्वप्न बता रहा है और वहां पर राजा स्वप्न देख रहा है, राजा सो नहीं पा रहा है। याद रखिए, बाइबल में जब भी कोई राजा को नींद नहीं आई, उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक, परमेश्वर अपना काम करने पर है। एक छोटा सा लड़के को बाहर लाया जाता है और वो जो स्वप्न बताता है, राजा कहता है, क्या इससे बेहतर हमें कोई मिलेगा? नहीं मिलेगा। और राजा के बाद वहां पर मिस्र का प्रधानमंत्री और दुनिया का पहला प्रधानमंत्री यूसुफ बनता है। क्यों? परमेश्वर उसके साथ था। हालेलुया। ये कितनी जरूरी बात है कि परमेश्वर मेरे और आपके संग रहे मेरे प्रिय विश्वासियों। इसलिए जब परमेश्वर उसके संग है, वो भाग रहा है व्यभिचार से, वो वहां खड़ा नहीं है परंतु भाग रहा है। आज अत्यंत आवश्यक है मेरे और आपके जीवन में कि परमेश्वर मेरे और आपके संग रहे। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपसे अब करना चाहता हूं, ये तीनों चारों पात्रों के नाम बता रहा हूं, परमेश्वर इसके संग है। एक और व्यक्ति मुझे याद आता है, मेहरबानी से हम देखेंगे बाइबल के अंदर जो लिखा हुआ है, गलातियों दूसरा नौ।
और जब उन्होंने उस अनुग्रह को जो मुझे मिला था जान लिया, तो याकूब और कैफा और यूहन्ना ने, जो कलीसिया के खंभे समझे जाते थे, मुझको और बरनबास को दाहिना हाथ देकर संग कर लिया कि हम अन्य जातियों के पास जाएं और वे खतना किए हुओं के पास।
और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात है, मैं एक ऐसे जवान व्यक्ति की बात करना चाहता हूँ जिसका नाम यूहन्ना है। एक यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है। मैं यूहन्ना जो यीशु मसीह का शिष्य है उसकी बात आपसे करना चाहता हूँ। ये धनाढ्य घर से था, ये संपन्न घराने से था, इसके नौकर चाकर थे। और यहाँ भी इतिहासकार ये बताते हैं कि इसके संपर्क जो थे राजघरानों से थे। इसके घर के अंदर राजा महाराजा लोगों के लोग बाग अतिथि और ये सब उठने बैठने आते थे। परंतु जो बात है यहां पर यूहन्ना जो यीशु मसीह का शिष्य है, इसने अपने जीवन में प्रमुखता जो थी वो प्रभु यीशु मसीह को दी। क्या मैं और आप अपने जीवन में प्रमुखता यीशु मसीह को दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं? यूहन्ना ने देखा था कि ये जो यीशु मसीह है ये साधारण व्यक्ति नहीं है, इसकी बातें जो हैं असाधारण है, इसके कार्य जो हैं असाधारण है, इसके हर कार्य में परमेश्वर इसके संग रहता है। यूहन्ना ने जब यीशु मसीह को देखा तो यूहन्ना ने अपने जीवन में निर्णय लिया। और सारे, यदि आप यूहन्ना का सुसमाचार पढ़ेंगे मेरे प्रियो, उसने प्राथमिकता अपने आप को नहीं दी परंतु वहां पर प्रभु यीशु मसीह को दी। हम चाहते हैं कि हमारा नाम हो, लोग हमें जाने, लोग हमें पहचाने, लोगों को हम विजिटिंग कार्ड देते हैं, लोग हमारी तारीफ करें, दो शब्द हमारी तारीफ के बारे में बोलें। परंतु यहां पर यूहन्ना जहां कहीं भी अपना जिक्र आता है, यूहन्ना नाम नहीं लिखता है। यूहन्ना कहता है वह शिष्य जिससे यीशु मसीह प्रेम करता था। मेरे प्रियो, कितनी अद्भुत बात है, ये अपना बयान नहीं कर रहा है, ये जो महिमा है अपने जीवन से परमेश्वर को दे रहा है। बहुत सी बार लोग कलीसिया में कुछ देते हैं, पंखों में नाम लिखा देते हैं, बेंच में नाम लिखा देते हैं, जो भी चर्च में दान दक्षिणा देते हैं उनमें उनका नाम, लोग हमारा नाम पुलपिट से लें, ये मायने नहीं रखता है। हमारे जीवन से जो बात है, चाहे कुछ घटे या बढ़े, हमारे जिंदगी से महिमा परमेश्वर को मिलना चाहिए। यूहन्ना के जीवन के अंदर उसने अपने जीवन में John give priority to Jesus Christ than his friendship. यूहन्ना ने जो उसका शिष्य था, प्राथमिकता जो है वो यीशु मसीह को दी बजाय अपने दोस्तों के। यूहन्ना का दोस्त था एक पतरस, ये दोनों एक संग चलते थे। ये भी कहा जाता है जब परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने इनको जब बुलाया अपने चेले होने के लिए, तो यूहन्ना और पतरस एक साथ थे। यदि हम देखेंगे गलातियों की किताब में भी हम देखेंगे, वहां पर भी यूहन्ना और पतरस एक साथ थे। मंदिर के सुलेमान के ओसारे में जो जन्म का लंगड़ा है, वहां पर जब वो बैठता है, वहां पर भी पतरस और यूहन्ना एक साथ है। जब इनको पुनरुत्थान की सूचना मरियम ने वहां पर जाके दी थी, तो ये दोनों भागते हुए, यहां पर भी पतरस और यूहन्ना एक साथ हैं। परंतु जब निर्णय आया कि मुझे अब किस रास्ते पर चलना है, क्योंकि पतरस जो है वो मुकर गया है। पतरस ने सोचा कि अब यीशु मसीह का रास्ता यहां समाप्त हो रहा है। पतरस ने सोचा कि अब यहां पर क्रूस है। पतरस ने सोचा अब यहां पर सब कुछ समाप्त हो रहा है, इसके बाद सब कुछ समाप्त हो जाएगा। पतरस मुकर गया है, पतरस ने यीशु मसीह को छोड़ दिया है, पतरस ने कस्में खा ली है। यूहन्ना दो राह पे आके खड़ा हो गया है कि अब मैं यीशु मसीह के संग चलूं कि अपने दोस्तों के संग चलूं। बहुत सारे जवान यीशु मसीह को छोड़ देते हैं और दोस्तों के संग चले जाते हैं। बहुत सारे जवान यीशु मसीह की जो आज्ञाएं हैं, आप कहेंगे नहीं नहीं हमने नहीं छोड़ा, हम चर्च जाते हैं। बात जो है वचन में जो लिखा है हम उसके अनुसार चलते हैं या नहीं चलते हैं। मेरे प्रिय विश्वासियों, सबसे महत्वपूर्ण बात है जो मेरे और आपको समझना है। अब यूहन्ना के लिए बड़ा मुश्किल है, जिसके संग समय बिताया है, जिसके संग उठा और बैठा है। यहां पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, यूहन्ना को जब निर्णय लेने का समय आया, यूहन्ना ने कहा चाहे कुछ भी हो जाए मैं यीशु मसीह को नहीं छोड़ूंगा। यहां पर प्रमुखता जो दी यूहन्ना ने दी, वो यीशु मसीह को दी। मेरे प्रिय जवानों, आप किसको प्राथमिकता दे रहे हैं, किसको प्रायोरिटी दे रहे हैं? यीशु मसीह को दे रहे हैं या फिर यूहन्ना को दे रहे हैं? मेरे और आपके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो समझना होगा। सब बातों को त्याग के, धन दौलत त्याग दिया है यूहन्ना ने, अपने परिवार को त्याग दिया है, अपने घर बार को त्याग दिया है, अपने रिश्तेदारों को त्याग दिया है, अपने नौकर चाकर को त्याग दिया है। उसके बाद उसका जो मित्र है उसने यीशु मसीह के संग चलने के कारण उसने वहां पर अपने मित्र पतरस को भी त्याग दिया है। इन सबको त्यागने का जो कारण है, उसने यीशु मसीह को देखा है। उसने कहा चाहे क्रूस का रास्ता कैसा भी हो, चाहे दुख भरा हो, चाहे मृत्यु हो, मैं यीशु मसीह के संग चलूंगा। बहुत आसान है जब भीड़ साथ में चल रही हो, जब जय जयकार के नारे लग रहे हो, जब होसन्ना की बातें हो रही हो, जब आश्चर्य कर्म हो रहे हो, जब भूखों को खिलाया जा रहा है, अंधों को वहां पर आंखें मिल रही हैं, रोगी वहां पर चंगे हो रहे हैं, मुर्दे जिलाए जा रहे हैं, तब यीशु मसीह के संग चलना बहुत आसान है। परंतु जब यीशु मसीह क्रूस पर है, जब लहूलुहान है, जब निर्वस्त्र है, जब बिल्कुल मृत्यु की शैया पे है, उसकी टूटती उखड़ती लड़खड़ाती हुई सांसें गिन रहा है, यूहन्ना उसके करीब है। और जब यूहन्ना यीशु मसीह के करीब है मेरे प्रिय विश्वासियों, तो यकीन मानिए वो इतने करीब था कि वो इसके हृदय के नजदीक था।
उसने यीशु मसीह के संग खड़े होते होते वहाँ पर उसने प्रकाशन जो था, यीशु मसीह का जो रेवलेशन था, उसने वो सुन लिया। जब वो यीशु मसीह के संग था, जब वो आप कलवरी के करीब खड़े होंगे, cross will give you the reward, cross will restore you, cross will give you the revelation. जो प्रकाशन वहाँ पर मिल रहा है, जो उसको जिस दौर से गुजरा है, यूहन्ना इतने करीब था कि उसने वहाँ पर प्रकाशित वहाँ का लिख दिया। कैसे लिख दिया? जब वह आत्मा में आ गया। कैसे आ गया? क्योंकि परमेश्वर उसके संग है। और जब यूहन्ना ने प्रकाशित वाक्य वहाँ पर देखना पूरा प्रारंभ किया, लिखना प्रारंभ किया, यूहन्ना ने वहाँ स्तुति गान को देखा, यूहन्ना ने वहाँ पे 24 प्राचीनों को देखा, यूहन्ना ने वहाँ 24 सिंहासनों को देखा, यूहन्ना ने वहाँ पर 7 कलीसियाओं को देखना, उसने फिलाडेल्फिया की कलीसिया को देखा, उसने इफिसुस की कलीसिया को देखा, उसने स्मुरना की कलीसिया को देखा, उसने पिरगुमन की कलीसिया को देखा, उसने थुआतीरा की कलीसिया को देखा, उसने सरदीस की कलीसिया को देखा, उसने लौदीकिया की कलीसिया को देखा। बात यहीं पे समाप्त नहीं, उसने सिंहासन को देखा, उसने उस बड़े वहाँ पर नए आकाश और नए यरूशलेम को देखा। और यूहन्ना ने वहाँ पर पृथ्वी पे जो 21 प्रकार की विपत्ति आने वाली है, जो प्याले हैं 7 प्रकार के, जो वहाँ पर परमेश्वर उंडेलने पर है, और अलग-अलग जो कटोरे हैं, उन सबों को देखा। मेरे प्रियो, उनने उस दो भविष्यवक्ताओं को देखा जो 3.5 वर्ष के लिए आएँगे। उसने क्रिस्त विरोधी को देखा, उसने उस पशु को देखा। जब यूहन्ना उसके संग था, जब परमेश्वर उसके संग था, उनने सारे घटनाक्रम को वहाँ पर देखा। उसने शैतान का पतन देखा और उसने यीशु मसीह के 1000 वर्ष का राज देखा। और उसने यह भी देखा, क्योंकि उसने कहा, देख मैं ही अल्फा और ओमेगा हूँ, मैं ही आदि और अंत हूँ, देख मैं शीघ्र आने वाला हूँ। मेरे प्रिय विश्वासियों, क्यों? क्योंकि परमेश्वर उसके संग था। आज मेरे और आपके जीवन के संग कौन है, ये अत्यंत आवश्यक है। होने दें मेरे और आपके जीवन के संग परमेश्वर हो। इन सब बातों से बढ़कर जो बात निकल कर आ रही है, यीशु मसीह ने यूहन्ना पे विश्वास किया। हमारे जीवन में लोग, हम कहते हैं आप क्या यीशु मसीह पे विश्वास करते हैं? हम कहते हैं हाँ। हम कहते परमेश्वर पर विश्वास करते हैं? हम कहते हैं हाँ। परंतु क्या परमेश्वर यीशु मसीह हम पे विश्वास करता है? यीशु मसीह ने यूहन्ना पे विश्वास किया और अपनी माता की जवाबदारी उसने यूहन्ना को दे दी। आज यीशु मसीह हम पे विश्वास करता है कि नहीं? आज परमेश्वर हमारे संग है कि नहीं? आज मेरे और आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि कौन हमारे संग है। मेरे प्रिय विश्वासियों, यदि परमेश्वर हमारे संग होगा तो हम जीवन में सफलताओं को अर्जित करेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे।
जय मसीह की। आज मुझे सुनने वाले सब प्रियजनों को मैं शीघ्र आने वाले प्रभु यीशु के नाम से अपना नमस्कार देता हूँ। और आज मुझे अत्यंत खुशी है इस पेंटिकॉस्टल यूथ फेलोशिप के तत्वाधान में FPCGI के द्वारा संचालित इस बर्निंग लैंप यूथ डे में मैं आप लोगों के साथ कुछ समय बिता सकूं। मैं प्रभु में ये प्रार्थना करता हूं कि हमारा ये बिताया जाने वाला समय व्यर्थ ना ठहरे और निश्चित रूप से परमेश्वर हम सबको इसके द्वारा आशीषित कर सके। आज जब संसार में सब लोग दौड़ रहे हैं और कुछ ना कुछ पाने की आशा में वो दौड़ रहे हैं, कुछ लोग इस दौड़ को बहुत अच्छी दौड़ते हैं, कुछ लोग थोड़ा कमजोर हो जाते हैं। मुझे लगता है आप भी उस दौड़ में एक मेडल पाने की आशा जरूर रखते होंगे, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी दौड़ के बारे में बताना चाहता हूं, एक ऐसे रेस के बारे में बताना चाहता हूं जिसमें आपको मेडल पक्का मिलेगा। आप संसार में जब बहुत से टूर्नामेंट्स को देखते हैं, जो फर्स्ट, सेकंड या थर्ड आते हैं उन्हें ही मेडल्स मिलते हैं, लेकिन जिस दौड़ की मैं आज बात करने जा रहा हूं उसमें आपका मेडल पक्का है और वो भी फर्स्ट पोजीशन के साथ में। क्या आप उत्साहित हैं उस दौड़ के बारे में जानने के लिए? तो आइए मेरे साथ थोड़ी देर परमेश्वर के वचन की ओर हम लोग जाएंगे, जहां पर हम एक ऐसी दौड़ को देखेंगे जिसको दौड़कर आज आप भी एक मेडल को प्राप्त कर सकते हैं। मेरा नाम पास्टर राजकुमार है। मैं जयपुर, जो राजस्थान का कैपिटल है, वहां पर प्रभु की सेवा में हूं। बेथेल फेलोशिप नामक एक संस्था के साथ मैं प्रभु की खिदमत करता हूं, सेवा करता हूं। और आज मुझे बड़ी खुशी है ये बताते हुए कि मैं उन, उस कंपनी में काम करता हूं जहां पर ना तो कभी रिटायरमेंट होता है, ना ही लोगों को टर्मिनेट किया जाता है और ना ही उन्हें ले ऑफ पर रखा जाता है। आप शायद मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। आज कोरोना के कारण कंपनियां बंद होती जा रही हैं, लोगों को जबरदस्ती छुट्टी पर दे दिया जा रहा है, तनख्वाहें मिल नहीं रही हैं, लोग व्याकुल हैं, परेशानी में हैं। कुछ जो उम्र वाले लोग हैं उन्हें वॉलंटरी रिटायरमेंट पर भेजा जा रहा है। लेकिन संसार में एक ऐसा कार्य है जो कभी भी ना तो ले ऑफ होता है, ना रिटायरमेंट होता है और ना ही किसी को वो अच्छा एम्प्लॉयर टर्मिनेट करता है, और वो है परमेश्वर की खिदमत करना।
परमेश्वर की सेवा करना, आत्माओं के लिए प्रयत्न करना। और मैं आपको बताऊं, मैं एक बैंक में जिसका नाम आईसीआईसीआई है, उसके एक प्रूडेंशियल डिपार्टमेंट में एक रीजनल मैनेजर के रूप में काम करता था। लेकिन 2010 में परमेश्वर ने मुझे अपनी सेवा के लिए बुलाया और तब से लेकर आज तक परमेश्वर मेरा एम्प्लॉयर है, मैं उसके लिए काम करता हूं। और आज मुझे सुनने वाले नौजवानों को मैं प्रोत्साहित करना चाहता हूं कि संसार में जहां हम जीवन बिताते हैं, सबसे उत्तम कार्य अगर कोई कर सकता है तो वो परमेश्वर की खिदमत है, परमेश्वर की सेवा है। प्रेज द लॉर्ड। आइए मैं आपको उस दौड़ का हिस्सा आज बनाना चाहता हूं। मुझे आपको इब्रानियों की पुस्तक की ओर ले जाना पड़ेगा। नए नियम में इब्रानियों की पुस्तक, उसका 12 अध्याय, उसका 1 और 2 वचन मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल जो हमें घेरे हुए है, तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है, धीरज से दौड़ें और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहें, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था, लज्जा की कुछ चिंता ना करके क्रूस का दुख सहा और सिंहासन पर परमेश्वर के दाहिने जा बैठा। एक मिनट अपनी आंखों को बंद करें। जहां भी आप हैं, आप अपने ड्राइंग रूम में हो, आप अपने बेडरूम में हो, आप कुर्सी पर बैठे हो, लेटे हो, एक मिनट आंखों को बंद कीजिए, क्योंकि ये जो वचन मैं आपके सामने रखता हूं, ये मेरा वचन नहीं है, ये राजकुमार का वचन नहीं है, ये राजाओं के राजा उस परमेश्वर का वचन है। और जब हम उसे सुनते हैं, हम उससे प्रार्थना करें कि प्रभु हमारे मन की आंखों को खोल दीजिए कि हम इसको स्वीकार कर सकें। इसलिए एक मिनट हम प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज जब हम आपके वचनों के साथ आपके सामने हैं, प्रभु मुझे इस लाइव के द्वारा बहुत से नौजवान, बहुत से बच्चे, बहुत से बुजुर्ग लोग सुन रहे हैं। वो जहां भी हैं, जिस भी अवस्था में हैं, आप उनसे बात कीजिए प्रभु, क्योंकि मुझे मालूम है ये वचन पवित्र आत्मा के द्वारा रचा गया है और पवित्र आत्मा ही इसके अंदर के भेदों को हम तक पहुँचा सकती है। प्रभु, आज उनकी आवश्यकता के अनुसार आप उनसे बात कीजिए। हर एक को आप बल दीजिए प्रभु, और उस वचन का जो जीवन है, वचन की जो सामर्थ्य है, वो उनके जीवन में कार्यरत हो जाए। मेरी ये प्रार्थना है। प्रभु, हम सारा आदर, सारी महिमा आपको देते हैं। प्रार्थना को आपने सुना, धन्यवाद। प्रभु यीशु के नाम से माँगता हूँ, आमीन। Praise God. मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ, अगले 25 मिनट प्रभु आपसे बात करेगा। अगर आप आशा के साथ, उत्सुकता के साथ उसके वचनों को अगर आप सुने। संत पौलुस एक दौड़ के बारे में बताते हैं, और वो और कुछ नहीं, हमारी आत्मिक जीवन की ये दौड़ है। आप जो नौजवान लोग जो अपने जीवन में आगे दौड़ रहे हैं, इस दौड़ के बारे में भी ख्याल रखिए। पौलुस क्या कहता है? पौलुस कहता है कि जब गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, उस गवाहों का बादल, पौलुस जब इस बात को लिखता है तो हम इब्रानियों की पुस्तक 11 अध्याय अगर वहाँ देखें तो वहाँ पर एक गवाहों का एक बड़ा समूह हम देखते हैं। वहाँ कुछ लोगों के नाम लिखे हैं जिन्होंने विश्वास के लिए अपने जीवन को कुर्बान किया, जिन्होंने विश्वास को लेकर अपने जीवन में आगे बढ़े। और यहाँ तक अब्राहम के बारे में लिखा है, आशा की हुई वस्तु उन्हें नहीं मिली, लेकिन फिर भी उस स्थिर और नेव वाले नगर की आशा में वो आगे बढ़ते रहे और उस दौड़ को उन्होंने पूरा किया। और जब उन्होंने दौड़ को पूरा किया तो उनके साथ ऐसे लाखों संत जो परमेश्वर के उस अनुग्रह में उसके साथ हैं, वो भी हमारी इस आत्मिक दौड़ को देखने में बहुत ही उत्सुक हैं। प्रियो, आज मैं आपको कहूँ, हमारा ये जो आत्मिक जीवन है, इस दौड़ को सिर्फ उस परमेश्वर के वो संत लोग सिर्फ नहीं, लेकिन ये संसार भी हमारे हर एक कंडक्ट को देखता है, हमारे जीवन को बहुत गहराई से जांचता है। और ये जो दौड़ है ये शुरू होती है जब आप प्रभु यीशु को अपने जीवन में उद्धारकर्ता ग्रहण करते हैं। और जिस दिन एक व्यक्ति अपने पापों से प्रायश्चित कर कर उस यीशु को अपने जीवन में स्थान देता है, उसे अपना राजा मानता है, वो एक दौड़ का हिस्सा बन जाता है, उसे एक ट्रैक पर खड़ा कर दिया जाता है और फिर शुरू होती है एक आत्मिक दौड़। और आप जानते हैं उस दौड़ का गंतव्य क्या है?
उस दौड़ का डेस्टिनेशन क्या है? वो बहुत ही खूबसूरत है और वो है अनंत काल तक उस प्रभु यीशु के साथ रहना, उस स्वर्ग में रहना। क्या आप उस दौड़ में शामिल होना चाहते हैं? मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहता हूं, अगर अभी तक आप उस दौड़ में शामिल नहीं हुए हैं जिसका गंतव्य, जिसका डेस्टिनेशन संसार की कोई प्राकृतिक सुंदरता नहीं, लेकिन परमेश्वर के हाथों से बनाया हुआ वो स्थान है जहां पर परमेश्वर स्वयं उन लोगों के साथ रहते हैं। अगर आप उसमें शामिल नहीं हुए हैं तो आज इसी घड़ी उस प्रभु यीशु को अपने जीवन में स्वीकार कीजिए, आपको भी उस दौड़ में दौड़ने का मौका मिलेगा। तो ये दौड़ शुरू होती है जब हम अपने जीवन को प्रभु के हाथों में समर्पित करते हैं। अगर पौलुस की पत्रियों को, पौलुस के बहुत सारे लेखों को अगर आप पढ़ें तो वो अपने उस दौड़ को एक, अपने उस आत्मिक जीवन को एक दौड़ के रूप में प्रकट करना चाहता है। वो कहता है, मैंने अच्छी दौड़ दौड़ी, मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी, मैंने विश्वास की रखवाली की। आत्मिक जीवन की ये दौड़ जो उद्धार से शुरू होती है और अनंत काल यानी युगान युग उस प्रभु के साथ समाप्त होती है। लेकिन ये दौड़ साधारण नहीं है, इसमें कुछ नियम और कुछ कायदे भी हैं। मैं आपको आज से कुछ साल पहले 1986 का वो सियोल ओलंपिक की उस घटना को याद दिलाना चाहता हूं, जहां पर हमारी भारत की शाइनी विल्सन नाम की जो एथलीट थी, जो उस 800 मीटर की दौड़ में सबसे मेडल जीतने में सबसे योग्य थी। और जब ये दौड़ शुरू हुई, पूरा भारत बड़ी उत्सुकता से उन्हें निहार रहा था, क्योंकि वो भारत के लिए एक मेडल लाने की पूरी संभावना थी। और आशा के अनुरूप ही हुआ। शाइनी विल्सन उस दिन जैसी दौड़ी, शायद वो कभी नहीं दौड़ी। उन्होंने सबको पीछे छोड़ दिया और सबसे पहले वो अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच गई। पूरा भारत देश खुशी से झूम उठा। और जब इस आनंद को महसूस करना हमने शुरू किया, अचानक एक घोषणा हुई कि शाइनी विल्सन को उस दौड़ से जो उन्होंने जीती है उससे वंचित किया जाता है। सबके चेहरे उदास हो गए, भारत सदमे में आ गया, ये क्या हुआ? लेकिन जब जानकारी मिली तो समझ में आया कि शाइनी विल्सन ने दौड़ते समय जिस ट्रैक पर वो दौड़ रही थी, थोड़ा सा एक पैर गलती से उनका दूसरे ट्रैक पर चला गया।
और जब रेफरीज ने इसको देखा, उन्होंने शाइनी विल्सन को डिस्क्वालीफाई कर दिया उस दौड़ से। जो पदक उनके हाथ में था वो उनसे छीन लिया गया। वो बहुत बड़ी उदासी का एक समय था। शाइनी विल्सन ने कहा, उतनी बेइज्जती और उतना दुख शायद उन्हें कभी नहीं हुआ। प्रियो, ये जो हमारी आत्मिक दौड़ है, इसके कुछ नियम हैं, इसके कुछ कायदे हैं जो हमें पूरे करने होते हैं। और यहां पर पौलुस कहता है, जब आप उस दौड़ में दौड़ते हो तो आओ हरेक रोकने वाली वस्तुओं को और उलझाने वाले पाप को छोड़ते हुए हम आगे की तरफ दौड़ें। क्योंकि जब हम दौड़ते हैं और अगर हम कुछ वजन लेकर दौड़ें, कुछ ऐसी चीजें जो हमें रोकती हैं उनके साथ अगर हम दौड़ें तो हम दौड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि वो चीजें हमें पीछे खींचना शुरू करेंगी, वो हमें पुल बैक करना शुरू करेंगी। तो सबसे पहली चीज है कि हम कुछ चीजों को छोड़ें। Get rid of some distractions. अब मुझे नहीं मालूम आपको कौन सी चीज रोकती है, सबकी रुकावट अलग-अलग है। आपने उसेन बोल्ट को दौड़ते हुए देखा होगा, विश्व के सबसे तेज दौड़ने वाले उसेन बोल्ट। मैं भी कॉलेज में एक अच्छा एथलीट था। 100 मीटर मैं 11.6 सेकंड में पूरा करता था। मुझे दौड़ने का बड़ा शौक था। लेकिन एक चीज आप देखिए, उसेन बोल्ट जब दौड़ता है, वो दौड़ते हुए कभी आपने देखा है कि दौड़ते दौड़ते अचानक उसेन बोल्ट का मोबाइल बजा और नोटिफिकेशन आया और उन्होंने फटाफट मैसेज देखने के लिए मोबाइल निकाला? कभी देखा है आपने? आपने कभी देखा है उसेन बोल्ट जब दौड़ते हुए वो दर्शकों को देखते हुए कहते हैं, हाय how are you, आप कैसे हो? कभी देखा है आपने? आपने उसेन बोल्ट को दौड़ते हुए कभी देखा है कि वो सोचते हैं चलो अभी फेसबुक पर एक लाइव डाल देते हैं, मैं दौड़ रहा हूं? देखा है आपने? नो, कभी नहीं देख सकते, क्योंकि पूरे जीवन भर का जो परिश्रम है, जब उस ओलंपिक में जब कोई व्यक्ति दौड़ता है, उसका एक ही लक्ष्य होता है और वो है वो गंतव्य स्थान, वो है वो लाइन, फिनिशिंग लाइन जहां पर उसे पहुंचना है, और उसके लिए वो किसी भी बोझ को लेकर नहीं चल सकता। उसेन बोल्ट ये नहीं कह सकता कि वो बैकपैक मेरा बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें मेरे प्रेशियस डॉक्यूमेंट्स हैं, उसको मैं पीठ पर लाद कर चलूंगा। नो नो नो, उसे सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। मुझे सुनने वाले मेरे प्रिय भाइयों, आप उस आत्मिक दौड़ में अगर दौड़ना चाहते हैं, अगर सफलता उसमें पाना चाहते हैं, और वो जो मेडल जो प्रभु चाहता है कि सबको मिले, जब ओलंपिक में कोई दौड़ता है वहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड को ही मेडल मिलता है, लेकिन इस दौड़ में जो रेफरी है, जो परमेश्वर है, वो चाहता है कि सब मेडल जीते। लेकिन सबसे पहला कदम जो आपको उठाना है वो है कुछ ऐसे बोझों को आप अलग करें, उसको आप छोड़ें। कुछ ऐसे पापों को जो आपके आत्मिक जीवन में आपको आगे बढ़ने से रोकती हैं, जो आपके रिश्ते को उस परमेश्वर के साथ जुड़ने से रोकती हैं, उनको आपको छोड़ना पड़ेगा। जब आप उन्हें छोड़ेंगे तब आप हल्का महसूस करेंगे। आप देखिएगा उसेन बोल्ट को या किसी भी एथलीट को जो ओलंपिक में दौड़ रहे होते हैं, उनके कपड़े भी इतने हल्के होते हैं और इतने कम होते हैं। आपने किसी को सूट और टाई पहनकर दौड़ते हुए नहीं देखा होगा, क्योंकि वो कोई भी रुकावट लेकर नहीं दौड़ सकते। आज मुझे सुनने वाले मेरे प्रिय भाइयों बहनों, आपके जीवन की रुकावट क्या है? आपके जीवन को कौन सी चीज पीछे खींचती है? कौन सा पाप है जो आपको परमेश्वर के साथ संगति करने से रोकता है? अगर वो है तो इस समय आप एक निर्णय लीजिए। मैं आपको परमेश्वर के वचन से एक सुंदर सा वचन मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो आपको यशायाह की पुस्तक एक अध्याय उसके 18 वचन में मिलता है। परमेश्वर आपसे आज कहते हैं, आओ हम वाद विवाद करें, तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के भी क्यों ना हो, मैं उन्हें धोकर हिम के समान श्वेत बना दूँगा। प्रियो, आपके पाप चाहे कोई भी क्यों ना हो, संसार चाहे उन्हें नजरअंदाज ना कर पाए, चाहे लोग आपको माफ ना करें, लेकिन आज मेरा परमेश्वर कहता है कि अगर आप उन पापों को स्वीकार करें, अगर आप उनके लिए अपना, अपने आप को समर्पण करें उसके सामने माफी मांगने के लिए, प्रायश्चित करने के लिए, तो वो आपको श्वेत बना सकता है, वो आपको धर्मी बना सकता है, वो आपको होल बना सकता है। एक दौड़ में अगर आपको जीतना है, आपको कुछ चीजों को छोड़ना पड़ेगा। मैं आपको एक नौजवान के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम यूसुफ है, और आप उत्पत्ति की पुस्तक में यूसुफ को पा सकते हैं। आपके जैसा एक नौजवान, सुंदर, वाह क्या लाली उसके चेहरे पर। लेकिन उस नौजवान को देखिए, वो एक दौड़ में था, वो एक आत्मिक दौड़ में था, और उसने किसी भी परिस्थिति को अपनी आत्मिक दौड़ में रुकावट होने नहीं दिया। एक दिन जब वो एक घर में था, पोतीफर के घर में था, तो पोतीफर की पत्नी ने उससे कहा कि मेरे साथ सो, मेरे साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाओ।
लेकिन आप जानते हैं, यूसुफ ने एक परमेश्वरीय चश्मा लगाया हुआ था। यूसुफ का देखना वो नहीं था जो सब देखते हैं, वो एक परमेश्वरीय दृष्टिकोण से देखता था। मैं आपको बताना चाहता हूं, आप चश्मा लगाते होंगे धूप से बचने के लिए। आप क्या करते हैं? जब आप चश्मा लगाते हैं तो ये चश्मा आपको धूप से छुड़ाता है, हर एक रेडिएशंस जो आती हैं उससे आपको प्रोटेक्ट करता है। तो जब आप इस चश्मे को लगाते हैं, आप उन रेडिएशन से प्रोटेक्टिव हो जाते हैं। आपको एक चश्मे की आवश्यकता है, और वो चश्मा किसी रेबैन कंपनी का बनाया हुआ नहीं, लेकिन परमेश्वर का एक आत्मिक चश्मा जो यूसुफ ने लगाया हुआ था। यूसुफ को जब ऐसा एक मौका मिला, यूसुफ ने उस चश्मे से देखा, और उस चश्मे से जब उसने देखा, उसे यह समझ में आया कि ये जो थोड़े समय का कार्य मेरे उस बड़ी योजना को जो परमेश्वर मेरे लिए रखता है उसको रोक रहा है, मुझे यहां नहीं रुकना। वो उस जगह को छोड़कर भाग गया। प्रियो, आज मैं आपको घोषणा करना चाहता हूं, आपके लिए परमेश्वर ने एक बहुत बड़ी योजना बनाई है जो आप कल्पना भी नहीं कर सकते, जो आप सोच भी नहीं सकते। आपके लिए जो प्रभु ने स्थान तैयार किया है उसकी सुंदरता की आप कल्पना भी नहीं कर सकते। आप प्रकाशित वाक्य को जब आप पढ़ेंगे, एक नया यरूशलेम जिसके बारे में लिखा है वो दुल्हन के समान सजाया गया है, और हर एक व्यक्ति जो मेमने के लहू से खरीदे गए हैं वो उस स्थान के वासी होंगे, और परमेश्वर उनका परमेश्वर होगा। और उस स्थान के बारे में हम ये भी पढ़ते हैं, ना तो मनुष्यों ने देखा, ना उनके कानों ने सुना, ना उनके चित्त में चढ़ी। ये वो बातें हैं जो परमेश्वर ने अपने प्रेम करने वालों के लिए बनाई हैं। प्रियो, आपके लिए प्रभु ने बहुत उत्तम चीज बनाई है, लेकिन उस दौड़ को दौड़ने से पहले आपको यह निश्चित करना है कि मैं कुछ बातों को छोड़ने के लिए तैयार हूं। कौन सी बात है प्रियो जो आपको रोकती है? क्या सोशल मीडिया है? क्या आपके रॉन्ग रिलेशनशिप है? क्या आपका एडिक्शन है? क्या आपकी कुछ ऐसी आदतें हैं जो आप लोगों के सामने नहीं लाना चाहते? लेकिन प्रियो, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो, प्रभु कहता है अगर तुम उन्हें मेरे सामने लाओ, प्रायश्चित करो, तो मैं तुम्हें धोकर हिम के समान बना दूंगा, मैं तुम्हें शुद्ध कर दूंगा। इसलिए आओ, रोकने वाली वस्तुओं को छोड़ो, कुछ चीजों को हमें दूर करें, कुछ पापों को हम दूर करें। देखिए, पाप बहुत आकर्षित करता है। It is so attractive. आपको ऐसा लगता है कि ये तो मेरे लिए ही है। मैं आपको छोटा सा एक, एक कहानी सुनाता हूं। एक बार एक जंगल के उस किनारे पर एक गांव था।
और वो लोग बाढ़ का इंतजार करते थे, क्योंकि जब बाढ़ आती थी तो बाढ़ के साथ-साथ बहुत से पेड़, सूखी लकड़ियां और बहुत सी चीजें पानी में बहकर आती थीं और ये गांव के लोग उन चीजों को ले लेते थे। ऐसे ही एक भाई जब उस बाढ़ के समय नदी के किनारे खड़ा था तो उसने देखा कि एक काले रंग का कंबल पानी में बहकर आ रहा है, एक ब्लैक ब्लैंकेट। वो बड़ा खुश हो गया। उसने देखा कोई भी नहीं है। वो तुरंत पानी में कूदा उस कंबल को लेने के लिए और तैरते हुए तैरते हुए वो कंबल के पास पहुंच गया। उसने कंबल को पकड़ लिया, लेकिन जैसे ही उसने कंबल को पकड़ा तब उसे समझ में आया कि यह कंबल नहीं था, एक काले रंग का भालू था जो बाढ़ में पानी से बह रहा था और वो भी अपने जीवन बचाने की कोशिश कर रहा था। और जैसे ही इस व्यक्ति ने उसे पकड़ा, उस भालू ने भी इस व्यक्ति को पकड़ लिया। आप जानते हैं परिणाम क्या हुआ? दोनों ही पानी में डूबकर मर गए। हालेलुया। प्रियो, ये जो पाप है आपको बहुत आकर्षित करता है। जब आप कॉलेज में होते हैं, जब आप स्कूल में होते हैं, शायद आपका दोस्त आपको बोले, अरे ये सिगरेट एक स्मोक तो करना है, करके दिखा। आप जब मना करेंगे आपको वो बोलेगा, अरे तू लड़का भी है या नहीं है? तो उस समय आप उस यूसुफ के चश्मे से देखना और उनको ये कहना कि मुझे ये प्रूव करने की जरूरत नहीं कि मैं लड़का हूं, क्योंकि मुझे मालूम है मैं लड़का हूं। और उससे बढ़कर मुझे एक चीज और मालूम है, मैं साधारण लड़का भी नहीं हूं, मैं परमेश्वर की संतान हूं। I am a child of God, और मेरा देखना वो नहीं जो तुम देखते हो। यह बहुत अट्रैक्ट करता है प्रियो, जब आप किसी फंक्शन में होते हैं जहां पर सब लोग कुछ ड्रिंक्स कर रहे हैं, आप भी मान लीजिए वहां पर हैं, आपको वो कहेंगे अरे एक बार लेने में क्या होता है, इसमें तो अल्कोहल कितना परसेंट है, सिक्स परसेंट है, सेवन परसेंट है। ये एक बार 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 बन जाता है और आप जैसा वो भालू उस व्यक्ति को जकड़ लिया, आप उसमें जकड़ जाते हैं। ये बहुत अट्रैक्टिव है प्रियो। आपके जब मोबाइल पर एक पॉपअप आता है और जब आप उसे खोलते हैं, आपको समझ में आता है ये कुछ ऐसी साइट है, ये कुछ ऐसी अश्लील साइट है, लेकिन आपकी आंखें उसकी ओर आकर्षित हो जाती हैं। लेकिन उस समय मैं फिर से आपको कहूं, आपको एक चश्मे की आवश्यकता है, उस यूसुफ के चश्मे की आवश्यकता है, उस परमेश्वरीय स्वर्ग में बनाए हुए चश्मे की आवश्यकता है, जिससे आप परमेश्वर के दृष्टिकोण से आप देखें और आप ये कह सकें, I am a child of God, मैं परमेश्वर की संतान हूं, मुझे कोई चीज रोक नहीं सकती उस दौड़ में आगे बढ़ने से। और उसके बाद पौलुस एक और चीज कहता है, कि विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर आँखें लगाओ। प्रेज गॉड। उस दौड़ को सफलता से दौड़ने का एक और तरीका, अगर आप उस दौड़ की फिनिश लाइन को जो विश्वास का करता है, जो मसीह है, उसकी ओर आप अगर देखेंगे तो आप उस दौड़ में पराजित नहीं होंगे। देखिए, मत्ती रचित सुसमाचार 14 अध्याय में 22 से लेकर 33 तक वचनों को जब आप पढ़ते हैं, चेले लोग पानी में नाव में जा रहे थे, नाव में यात्रा कर रहे थे, बहुत आंधी तूफान आ गया, ये डूबने लगे। अचानक यीशु पानी के ऊपर चलकर वहाँ पर आए और जब चेलों ने देखा कि वो यीशु है, वो घबरा गए। पहले तो वो पहले बोले भूत है, लेकिन जब उन्हें मालूम हुआ कि ये यीशु है, पतरस ने कहा अगर ये तू है तो मुझे भी पानी पर चलने की अनुमति दे। यीशु ने कहा चलकर आ जाओ। पतरस पानी पर चलने लगा और वचन में लिखा है जितनी देर वो यीशु को देख रहा था वो पानी के ऊपर चल रहा था, लेकिन जैसे ही उसका ध्यान लहरों की ओर गया, जैसे ही उसका ध्यान पानी की ओर गया, आंधी तूफान को उसने देखना शुरू किया, वो पानी में डूबने लगा। विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाला यीशु। जब उसेन बोल्ट दौड़ता है, वो लोगों को नहीं देखता, वो अपना मोबाइल नहीं देखता, वो फेसबुक का अपडेट नहीं देखता, कितने लाइक हुए नहीं देखता, वो किसी को आसपास की सुंदरता को नहीं देखता, लेकिन वो फिनिशिंग लाइन को देखता है। उसे एक रिबन दिखाई देता है और उसे मालूम है मेरा डेस्टिनेशन वो है। आपने घोड़े देखे होंगे, you must have seen horses. आप घोड़ों को ध्यान से देखिएगा। आप जब घोड़ा घोड़ी गाड़ी जब चल रही होती है, उस घोड़े को आप ध्यान से देखना, उसकी आँख के दोनों तरफ दो फ्लैप लगे होते हैं, दो फ्लैप लगे होते हैं। जानते हैं कारण क्या है? क्योंकि घोड़ा सामने देखे, वो डिस्ट्रैक्ट ना हो, इसलिए उसकी आँखों के सामने दो फ्लैप लगाए होते हैं। ठीक उसी तरह मैं और आप अगर उस यीशु को देखें, यानी उस कालवरी की ओर देखते हुए अपने इस आत्मिक जीवन को अगर हम आगे बढ़ाएँगे, निश्चित रूप से जय आपकी है। आपको एक मेडल वो देना चाहता है, आप उसमें जयवंत होंगे। प्रियो, आप घबराइए मत। कई बार जीवन ऐसा लगता है कि आप पराजित हो रहे हैं, कई बार आपको लगेगा कि आप शायद कमजोरी में आ रहे हैं, लेकिन अगर आप विश्वास के साथ उस कर्ता को देखकर आगे बढ़ेंगे तो जय आपकी है। और फिर वो कहता है धीरज के साथ दौड़ो, धीरज के साथ, विद पेशेंस इस दौड़ को दौड़िए। देखिए, उसेन बोल्ट के साथ दौड़ने वाले लोगों में से अगर उसेन बोल्ट सबसे आगे निकल गया तो समझ लीजिए गोल्ड मेडल तो गया। लेकिन ये जो दौड़ है, ये जो विश्वास की जो दौड़ है, इसमें कोई भी आपका जो मेडल है वो छीन नहीं सकता। हाँ, ये बड़ा सुंदर है। आपका मेडल आपके लिए है। बस प्रभु चाहता है कि आप उस दौड़ को पूरा करें, आप पूरा करें।
मैं आपको एक और बात कहकर समाप्त करूँगा। एक तंजानिया के एक, एक, एक लॉन्ग रनर थे जिनका नाम जॉन स्टीफन था। उन्होंने जब ओलंपिक में वो 1968 में मैक्सिको में जब दौड़ रहे थे, मैराथन दौड़ रहे थे, बीच में वो गिर गए, उनका पैर चोटिल हो गया, खून बहने लगा, उनको दौड़ से रुकने का अवस्था आ गया। लेकिन उन्होंने पट्टी बांधकर बड़ी मुश्किल से लंगड़ाते हुए उस दौड़ को पूरा किया। और दौड़ जब पूरा कर कर जब वो स्टेडियम में पहुँचे तो स्टेडियम लगभग खाली हो चुका था। लोगों ने कहा कि ये तो जॉन स्टीफन, तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा मैं गिर गया। तो लोगों ने कहा तुम्हें इतना परेशान होने की जरूरत क्या थी? लेकिन जानते हैं जॉन स्टीफन ने क्या कहा? जॉन स्टीफन ने कहा, मेरे देश तंजानिया ने पंद्रह हजार किलोमीटर दूर इतना पैसा खर्च कर कर मुझे इसलिए मैक्सिको ओलंपिक में नहीं भेजा कि मैं उस दौड़ को शुरू करूँ, लेकिन मुझे इसलिए भेजा कि मैं उस दौड़ को समाप्त करूँ। प्रियो, मुझे और आपको कालवरी के क्रूस पर यीशु मसीह ने अपने बहुमूल्य लहू को बहाकर इसलिए नहीं खरीदा कि हम उस दौड़ को शुरू करें, लेकिन वो चाहता है, वो चाहता है कि हम उसे समाप्त भी करें, उसे फिनिश करें। आइए प्रियो, उस दौड़ को फिनिश कीजिए। वो मुकुट आपके लिए है, वो मेडल आपके लिए है। आप चाहे इस संसार में पराजित क्यों ना हो, लेकिन वहाँ पर आप जयवंत हैं। अपनी आँखों को बंद कीजिए, समय पूरा हो गया है। एक मिनट हम प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ प्रभु, आज इन वचनों को सुने हुए प्रत्येक भाई बहन, बच्चे, बुजुर्ग, जितने लोग हैं प्रभु जी, उन सबको उस दौड़ में दौड़ने के लिए अनुग्रह दे। रोकने वाली वस्तुओं को वो छोड़ें, ओ उलझाने वाले पापों को वो दूर करें, और प्रभु आपकी हजूरी में, आपके अनुग्रह में वो आगे बढ़ सके। और उस दौड़ में जो मुकुट आपने उनके लिए रखा है, जो मेडल आपने उनके लिए रखा है, उसको वो हासिल कर सके। प्रभु आप उन्हें अनुग्रह दे, आशीष दे। प्रार्थना को आपने सुना, धन्यवाद। प्रभु यीशु के नाम से माँगता हूँ, सुन और ग्रहण कर पिता, आमीन। Thank you very much मेरे साथ समय बिताने के लिए। प्रभु आपको बहुत आशीषित करे। God bless you.